हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका DigitalTyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों शानदार एक किताब बुक रिव्यू आपके लिए, Wren & Martin की किताब। दोस्तों नाम से ही चलती है ये, और ऐसी बहुत सारी बुक्स होती हैं जो केवल ऑथर के नाम से पहचानी जाती है। ऑनेस्टली स्पीकिंग बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये भी नहीं मालूम होगा कि एसपी बख्शी की किताब का नाम क्या है। वैसे ही बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होगा कि Wren & Martin की बुक का नाम क्या है। दोस्तों सिर्फ इतना ही बहुत है, Wren & Martin अपने आप में बहुत ही शानदार है। दोस्तों कई लोगों को यही नहीं पता है कि ये एक इंसान का नाम है या दो नाम है। बस कोई चीज अगर चल पड़ती है तो चल पड़ती है। ऐसी ही एक किताब लेके आया हूं दोस्तों, बिल्कुल आपके सामने है, english grammar and composition. बहुत ही बहुत ही बहुत ही शानदार किताब दोस्तों, और उसके ऊपर एक छोटा सा लिखा हुआ है high school English grammar and composition. दोस्तों एक ऐसी किताब जिसके बारे में कई वर्षों से कई सारी चीजें कही गई हैं। मैं बताऊं आप लोगों को दोस्तों एक बहुत प्यारी बात कि ये एक ऐसी किताब है जिसने बहुत सारी किताबों को जन्म दिया है। बिल्कुल सही सुना आपने दोस्तों, बहुत सारी किताबें इस किताब पर बेस्ड है। हजारों किताबें जो हैं केवल इसी को रेफरेंस लेके बनाई गई हैं। तो ये बहुत ही शानदार ग्रामर की, बहुत सारे टीचर्स की भाषा में कहूं तो एक बाइबल है, एक रेफरेंस बुक है, जहां पे ये मान लीजिए जो इसमें लिखा है वो अंग्रेजी का सत्य है, सत्य। क्या ये बात समझ आ रही है दोस्तों? Wren & Martin दो ऑथर हैं जिन्होंने ये किताब बनाई है। दो ऑथर की ये किताब है और किसके लिए है, किसके लिए दोस्तों? For all who want to improve English. वो सारे विद्यार्थी, वो सारे लोग जो एक्चुअली अपनी अंग्रेजी को सुधारना चाहते हैं। अगर आप स्कूल गोअर हैं तो भी आप पढ़ें, कॉलेज स्टूडेंट्स हैं एंड एवरीवन एल्स, कोई भी अगर आप हैं, अगर अंग्रेजी सुधारना चाहते हैं, बहुत ही शानदार किताब है दोस्तों। Specially a reference book for students and sometimes teachers. मैंने कहा आपको अध्यापकों के लिए, टीचर्स के लिए दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया रेफरेंस बुक है ये, जिसके बारे में हम बुक रिव्यू करने जा रहे हैं। पहले इस बुक के बारे में बताऊं आप लोगों को कि बुक को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। इसका जो कंटेंट है वो दो भागों में विभाजित है, यूं समझ लीजिए दो किताबों में विभाजित है। बुक नंबर वन जहां ग्रामर है आपके 43 चैप्टर्स 138 पेजेस के अंदर। दोस्तों बुक टू है कंपोजिशन, 4 पार्ट्स हैं, 44 चैप्टर्स हैं और 238 पेजेस हैं। सो कुल मिला के तीन सौ छिहत्तर, थ्री सेवेंटी सिक्स की one of the most comprehensive books जो मैंने अभी तक देखी है अंग्रेजी के लिए।
जिसमें कोई ऐसा भाग नहीं है जो छोड़ा गया हो, हर चीज को कवर किया गया है। दोस्तों English grammar and composition, ये नाम से पता चलता है कि ग्रामर और कंपोजिशन जो दो मुख्य भाग हैं किसी भी भाषा के, उन दोनों को कवर किया गया है। तो english grammar का पोर्शन अलग है, कंपोजिशन का पोर्शन अलग है और बहुत क्लियरली अलग-अलग करके बताया गया है। तो अब देखते हैं कि इसके कंटेंट में क्या है और हमें कैसे पढ़ना है। सबसे पहले पार्ट आता है दोस्तों ग्रामर का, और बहुत ही प्यारे तरीके से आपने नहीं देखा होगा कि नाउन नाम के भी हमारे पास चार भाग हैं, चार चैप्टर्स हैं। बहुत अच्छे से एक-एक पार्ट को एक्सप्लेन किया गया है और इसने कोई तरह की फॉर्मेलिटी नहीं करी है कि भैया एक चैप्टर खत्म हुआ, उसने नीचे वाली जगह खाली छोड़ी, अगला चैप्टर नए पेज से स्टार्ट किया, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। कंटिन्यूअस इस बुक को जारी रखा है जिससे कि आपका लय नहीं टूटे, सिर्फ डिवाइड कर रखा है जिससे कि आपको हर चीज अलग-अलग पता चले। आपको यह पता चले कि भैया नाउन के भी चार अलग-अलग पार्ट हैं। आप देख सकते हैं एडजेक्टिव के भी अलग से आप समझिए, adjective, comparison, as noun, position of the adjective, correct uses of some adjective. सोचिए जरा कोई ऐसी बुक मिलेगी जहां एडजेक्टिव के पांच अलग-अलग चैप्टर्स हैं। दोस्तों मैंने स्टार्टिंग में कहा most comprehensive books I have ever seen. ऐसी एक किताब जो, जो शायद सबसे ज्यादा अपने आप में पूरा एक सागर, एक समुद्र समेटे हुए है। अंग्रेजी का कोई भाग नहीं छोड़ा इस किताब ने। आगे देखते हैं दोस्तों, ग्रामर और कंटिन्यू है एक एक चीज के बारे में, टेंसेस के बारे में, मूड यानी कि मॉडल्स के बारे में, प्रोनाउन को लेके भी बहुत सारे पांच चैप्टर्स ओनली प्रोनाउन पे हैं, वर्ब्स को लेके active, passive, direct, indirect, adverbs, सारा ग्रामर का पोर्शन कंप्लीट उन्होंने 44 चैप्टर्स में, 43 चैप्टर्स में आप देख सकते हैं पूरा के पूरा ग्रामर कंप्लीट किया है और एक एक चीज को एक्सप्लेन किया है। दोस्तों इस किताब के अंदर इतने एग्जाम्पल्स हैं कि मजा आ जाएगा। एक एक बात को समझाने के लिए एग्जाम्पल्स हैं, हर सेंटेंस के लिए दे रखा, हर चीज को समझाने के लिए एक सेंटेंस दे रखा है। तो बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन कर रखी है किताब, जरूर आप देखें, ग्रामर का पूरा पोर्शन अच्छे से कवर हो जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों कंपोजिशन की, और कंपोजिशन भी तीन अलग-अलग पार्ट्स में है। आप देखेंगे जरा पार्ट वन के अंदर एनालिसिस और ट्रांसफॉर्मेशन एंड सिंथेसिस दे रखा है। कुछ एग्जाम्स में अगर मैं कहूं तो ये एक बहुत बड़ा पोर्शन रहता है। आप देख सकते हैं कि एनालिसिस दे रखा है आपको, फ्रेजेस, तो दोस्तों फ्रेजेस को भी अलग-अलग एडजेक्टिव, एडवर्ब, नाउन, अलग-अलग तीन तरह के फ्रेजेस को एक्सप्लेन कर रखा है।
क्लॉजेस तो आप देख सकते हैं, उसके भी अलग-अलग क्लॉजेस दे रखे हैं। सेंटेंस कितने प्रकार के हो सकते हैं, नाउन क्लॉजेस के बारे में और कुछ, एडजेक्टिव क्लॉज के बारे में और कुछ। आप देख सकते हैं एडवर्बियल क्लॉज के बारे में कितने प्रकार के एडवर्बियल क्लॉज हो सकते हैं, उसको एक-एक एक्सप्लेन कर रखा है। तो अगर कोई राइटिंग स्किल्स को भी सुधारना चाहता है दोस्तों, बहुत डिटेल में सब कुछ दे रखा है, आप एनालिसिस कर सकते हैं। ट्रांसफॉर्मेशन एक सेंटेंस से दूसरे सेंटेंस में, interchange of active passive, affirmative negative, negative interrogative, हर तरह के सेंटेंस को कैसे ट्रांसफॉर्म किया जा सकता किया जा सकता है। कन्वर्जन, कन्वर्जन दे रखा है दोस्तों, simple into complex, compound into complex, complex into simple, हर तरह का कन्वर्जन इसमें दे रखा है। सिंथेसिस, वो तो था एनालिसिस, अब है सिंथेसिस। सेंटेंस बनाया कैसे जा सकता है, जोड़ा कैसे जा सकता है, synthesis of sentences, synthesis of sentences के अलग-अलग पार्ट हैं। सीक्वेंस ऑफ टेंसेस दोस्तों बहुत मुश्किल से मिलता है ये पोर्शन कि सेंटेंस में टेंस का सीक्वेंस क्या होना चाहिए, जरूर पढ़िएगा ये चैप्टर। डायरेक्ट इनडायरेक्ट जैसा मैंने कहा आपको दे रखा है। अब बात करते हैं दोस्तों करेक्ट यूजेज की। आप में से बहुत सारे लोग जो मेरी बात सुन रहे हैं कंपटीशन एग्जाम के लिए, तो कंपटीशन एग्जाम के लिए इस बुक की दो बातें खास बता दूं दोस्तों। पहली चीज, आपको अगर हिंदी का ट्रांसलेशन चाहिए तो बॉस ये किताब एकदम सही है। यूँ का यूँ दोस्तों अलग-अलग कई भाषाओं में है, जिसमें से हिंदी भी है। इंग्लिश की पूरी किताब हिंदी में ट्रांसलेटेड है, ऑथेंटिक ट्रांसलेशन है, वो भी आप देख सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, यह किताब की आंसर की भी है। ऐसी बहुत बहुत ही कम किताब मिलेंगी जहाँ पे ऑथेंटिक जो सेम पब्लिशर है वो आपको ऑथेंटिक आंसर की प्रोवाइड करेगा। ये जो पूरी किताब है दोस्तों Wren & Martin द्वारा लिखी गई है, एनडीवी प्रसाद राव द्वारा रिवाइज की गई है, अलग-अलग पब्लिकेशंस में है दोस्तों। आपको बता दूँ ये आंसर की के साथ अवेलेबल है, यानी आप अलग से परचेज कर सकते हो। इस किताब में आंसर की नहीं है, लेकिन अलग से आंसर की, एक एक्सप्लेन्ड आंसर की साथ में है जो आप अलग से परचेज कर सकते हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बता रहा था, ये दोनों बातें जरूरी है इस किताब के बारे में। नंबर वन, नंबर टू। तीसरी बात दोस्तों देखिएगा, यहाँ पे करेक्ट यूजेज, कंपटीशन एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, एक तो ग्रामर वाला पार्ट जो हमने सबसे पहले देखा और एक ये करेक्ट यूजेज वाला पार्ट आप मिस कर ही नहीं सकते हैं। Don't miss, don't even try to miss दोस्तों। आपको बता रखा है किस तरीके से कैसी चीजें गलत हो सकती हैं, करेक्ट यूजेज कहाँ है, कहाँ गलती करता है विद्यार्थी, वो करेक्ट यूजेज पूरा के पूरा अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है।
इसके अलावा स्ट्रक्चर्स दोस्तों, सेंटेंस के सही स्ट्रक्चर ही हमसे फ्रेम नहीं हो सकते दोस्तों। Question tag, short answers, verb के पैटर्न्स, कई सारे टाइप के स्ट्रक्चर्स होते हैं, कंडीशनल वाले स्ट्रक्चर्स, इफ इट वाले स्ट्रक्चर, देन दैट वाले स्ट्रक्चर, देयर वाले स्ट्रक्चर, दिस वाले स्ट्रक्चर। सेंटेंस को बनाने के जितने प्रकार के स्ट्रक्चर्स हो सकते हैं वो सारे आपको दे रखे हैं। और आखिरी में आता है दोस्तों पार्ट फोर। अगर आप सब्जेक्टिव अंग्रेजी की तैयारी करना चाहते हैं, सब्जेक्टिव पेपर की तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों, आपके लिए रिटन कॉम्प्रिहेंशन भी दे रखा है, रिटन कंपोजिशन भी दे रखा है दोस्तों। पैराग्राफ राइटिंग बहुत अच्छे से डिटेल में, स्टोरी राइटिंग बहुत अच्छे से डिटेल में, रिप्रोडक्शन ऑफ द स्टोरी दोस्तों, पोएम अगर आपको करनी है तो। उसके अलावा दोस्तों बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से डिटेल्ड मैनर में लेटर्स, टाइप्स ऑफ लेटर आप देख सकते हैं, social letter, friendly letter, invitation, business, application, official, newspaper, हर प्रकार के लेटर्स के बारे में इतना डिटेल से देना दोस्तों। और आप सोचिए केवल मात्र मतलब लेस देन लेस देन 400 पेजेस की एक किताब जिसमें अथाह सागर है, बहुत सारी चीजें दे रखी हैं। और आगे कंप्लीट करते हैं दोस्तों इंट्रोडक्शन को, इसके कंटेंट को। कॉम्प्रिहेंशन दोस्तों ये भी नहीं मिलता है, कई सारी किताबों में कॉम्प्रिहेंशन भी नहीं मिलता है। ग्रामर के पोर्शन के साथ कॉम्प्रिहेंशन भी साथ में है, वोकैबुलरी को करने के लिए इडियम्स हैं, फ्रेजेस हैं, ऐसी वो सारी चीजें जो अंग्रेजी को सुधारने के लिए चाहिए वो आपको इसमें मिल जाएंगी। आप देख सकते हैं प्रेसी राइटिंग, पैसेज को एक्सपेंशन करना, ऐसे ऐसे के क्लासिफिकेशन कैसे करना, कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, फुल आउटलाइन, बेयर आउटलाइन, बहुत सारी चीजें बताने का है दोस्तों। Autograph, biographies, dialogue writing, appreciation of the poetry दोस्तों ये भी आता है, एंड पैराफ्रेजिंग कैसे की जाए। तो यहां पे दोस्तों इन 44 चैप्टर्स जो पार्ट बी में है उसमें बेसिकली कंपोजिशन है, कैसे कंपोजिशन किया जाता है, अंग्रेजी कैसे लिखा जाता है, सब्जेक्टिव पार्ट को कंप्लीट किया गया, ऑब्जेक्टिव पार्ट को कंप्लीट किया गया, करेक्ट यूजेज के बारे में बताया गया, लेटर, प्रेसी, ये चीज आपको जो चाहिए वो इस किताब में मिलेगा। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं भैया, अब महत्वपूर्ण बात कर लें। कंटेंट हमने देख लिया, कंटेंट के बाद की बात मैं करूं तो पहले आपको डिसाइड करना पड़ेगा भैया चाहिए क्या। मैंने क्या कहा आपको, अथाह सागर है, डूब जाएंगे इस सागर में, हिंदी में भी अवेलेबल है, सब कुछ है, लेकिन आपको ये आपको पता होना चाहिए कि आपको चाहिए क्या।
अगर आपको ये नहीं पता होगा तो भैया बहुत मुश्किल हो जाएगी, आप ढूंढेंगे क्या इसमें, खो जाएंगे इस किताब के अंदर। So first decide what do you want. तो मैंने आपको बता दिया कि कौन सी चीज कहां हेल्प करेगी। ये अगर आपके दिमाग में क्लियर होगा तो मैं बता रहा हूं इससे अच्छी किताब मिलना शायद मुश्किल ही रहेगा। उसके अलावा थ्योरी को पहले कंप्लीट करिए, उसके बाद एक एक करके एक्सरसाइज करिए, बस यही बेसिक पार्ट है। आप ये डिसाइड कर लीजिए क्या करना है। और दोस्तों मेरा तो ऐसा मानना है कि किसी भी लाइब्रेरी का एक अभिन्न अंग है ये। अगर आपके पास लाइब्रेरी है और ये किताब नहीं है तो आपकी लाइब्रेरी अधूरी है। घर पे ये किताब अगर होगी एनी टाइम एनी डे दोस्तों रेफरेंस के लिए बहुत ही शानदार किताब है ये, बहुत अच्छे से आप समझ के संभाल के रख सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं इस किताब में मिस क्या नहीं करना है, व्हाट नॉट टू मिस। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं, इस किताब में ये चीजें तो गलती से भी मिस ना करिए। सबसे पहले लोड्स ऑफ एक्सरसाइज। दोस्तों ये किताब बहुत ज्यादा मोटी के दर्जे में नहीं आएगी, थिक किताब ऐसा नहीं कहेंगे, लेकिन एक्सरसाइज के मामले में चूंकि इसके फॉन्ट थोड़े से रेगुलर से छोटे हैं, loads and loads of exercise. दोस्तों इसमें क्या हुआ, किताब ने इसके आंसर्स मिस कर दिए, सॉल्यूशन मिस कर दिए, अलग से किताब निकाल दी जहां पे इसके सॉल्यूशन और आंसर्स हैं, वो माइनस करने से इसमें क्वेश्चंस की संख्या बढ़ गई। तो मैं ये कह सकता हूं कि loads and loads of exercises बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। इतनी अप्रोप्रिएट एक्सरसाइज दोस्तों, हर चैप्टर के खत्म होने पर उसकी एक्सरसाइज है। चैप्टर जब नया शुरू होता है तो वहां पे ऐसा समझिए कि जनरली एक्सरसाइज खत्म होती है, चैप्टर खत्म होता है, जितनी जगह बची होती है वहां वो छोड़ देते हैं। इसने वैसा नहीं किया, किताब कंटिन्यूअसली आगे चलते चले जा रही है, बस मजा लेते जाइए। दोस्तों लिस्ट ऑफ वर्ब्स या helping verbs and their usage. दोस्तों हेल्पिंग वर्ब्स कहें, मॉडल्स कहें या वर्ब्स कहें, उनके यूजेज को इतना प्यार से समझाया है, वो मिस मत करिएगा। प्रेपोजिशन आफ्टर डिफरेंट वर्ड्स, दोस्तों बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव एक तरह का डेटा, एक तरह का सोर्स दे रखा है जहां पे किस शब्द के बाद कौन सा प्रेपोजिशन लगाना है, तरीके से समझाया गया है। Please don't even try to miss it. दोस्तों स्पेलिंग रूल्स बहुत सारी किताबों में ये मिल जाएगा, बहुत सारी किताबों में ये मिल जाएगा, ये बहुत ही कम किताबों में मिलेगा। स्पेलिंग रूल्स को अच्छे से एक छोटा सा कॉन्सेप्ट किस तरीके से कुछ जगह पे बेसिक बेसिक रूल समझाए गए हैं, वो जरूर मिस मत करिएगा।
लिस्ट ऑफ इडियम्स दोस्तों ये बहुत सारी किताबों में मिलेगा, लेकिन containing specific word all with example. दोस्तों एक शब्द से कितने सारे इडियम्स बन सकते हैं, इसको ढूंढने के लिए इंटरनेट पे जाना पड़ता है, अब जाने की जरूरत नहीं है, वो इसी किताब में आपको मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों रूट वर्ड्स एंड प्रीफिक्सेस, ऐसे वर्ड्स जिससे कि आप वर्ड और फ्रेम कर सको, फॉर्म कर सको, कंपाउंड वर्ड बना सको, ऐसी बहुत सारी लिस्ट इसमें दे रखी है। 20 plus 15, 20 basic structures and add on structures, कुल मिला के ऐसे 35 पैटर्न्स हैं कि एक वाक्य को कैसे बनाया जा सकता है, उसका स्ट्रक्चर क्या हो सकता है, सेंटेंस के स्ट्रक्चर को। एग्जाम्पल ऑफ डिस्क्रिप्टिव पार्ट, दोस्तों डिस्क्रिप्टिव कह दीजिए, सब्जेक्टिव कह दीजिए, ऐसे पार्ट्स का भी बहुत सारा एग्जाम्पल्स, बहुत सारे, अ, लेटर्स, एप्लीकेशंस, बहुत सारे एसेज इसमें दे रखे हैं। दोस्तों किताब दिखने में छोटी है, लेकिन मैं बताऊं अपने आप में एक फुल पावर पैक्ड किताब है, बिल्कुल भी ये चीजें मिस नहीं करती है, करनी है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। यह किताब क्या-क्या बन सकती है दोस्तों, एक कोर्स बुक है, एक रेफरेंस बुक है, कंपटीशन के लिए है और राइटिंग इंप्रूव करने के लिए, यानी अंग्रेजी के हर पार्ट को कवर करती हुई एक बहुत ही शानदार किताब यहां पे लेके आए हैं। मैं पुनः कहना चाहूंगा दोस्तों, बुक का ओवरव्यू बहुत सिंपल सा है, आपके पास ये होनी ही चाहिए, आपको इंप्रूवमेंट मिलेगा। मतलब एल आई सी की जो टैगलाइन है, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी, वैसी ही कुछ इसकी टैगलाइन है, कंपटीशन के साथ भी और कंपटीशन के बाद भी। आपके लिए यह किताब डेफिनेटली बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकती है अगर आप इसे रखते हैं। कोई रेफरेंस, कोई प्रश्न, कोई ऐसी चीज जो आपको ढूंढने में मुश्किल हो रही है, वो सारी चीजें दोस्तों इस किताब में मिलेगी। तो मैं क्या बताऊं इसके बारे में, 5 स्टार से एक भी कम नहीं दे सकता, आधा भी कम नहीं दे सकता। ये मेरा बुक रिव्यू था और डेफिनेटली आपके लिए मस्ट बाय है। Thank you.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.